आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। अब 3B REVISE हो सकती है, 3B के अंदर चेंजेज हो सकते हैं और जो लेट फीस है वो भी वेवर ऑफ हो सकती है। सर आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? भैया मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ कि 9 मार्च 2021 को एक ऑर्डर पास किया है गुजरात हाई कोर्ट ने, और गुजरात हाई कोर्ट ने जो ये ऑर्डर पास किया है, अगर आपके केस में भी सिमिलर फैक्ट्स हैं तो आपकी भी 3B REVISE हो सकती है, 3B के अंदर चेंजेस किए जा सकते हैं। लेकिन कैसे करेंगे वो चेंजेस, क्या डिपार्टमेंट आपकी बात मानेगा या नहीं, इस केस को स्टडी करने के बाद हमें पता लगेगा। हालांकि काफी लोगों ने गुजरात हाई कोर्ट का केस पढ़ लिया होगा, यूट्यूब से सुन लिया होगा, फिर भी हम इस केस के बारे में कुछ ऐसी अनकही बातें बता रहे हैं जो आपको जाननी चाहिए। देखो, केस अगर आपने अभी तक नहीं सुना है, नहीं पढ़ा है, तो भैया पहले इस केस को पढ़ ले, इस केस के फैक्ट को पढ़ ले और फिर चेक कर ले कि क्या आपके केस में भी ये सेम फैक्ट लगते हैं या नहीं। ये केस क्या था? ये केस था दीपक प्रिंट का। दीपक प्रिंट का केस क्या था, इस चीज को समझिएगा कि एक व्यक्ति था प्रोप्राइटरशिप, उसकी दो फर्में थी। जब उसने GSTR-3B फाइल करने की सोची तो उसने दीपक प्रिंट का जो GSTN नंबर था उसमें जो डेटा था अपनी दूसरी फर्म का फीड कर दिया। और वो डेटा क्या था कि लेट सपोज उसकी एक्चुअल सेल थी 2 लाख रुपए, उसकी एक्चुअल सेल थी 2 लाख रुपए, लेकिन उसने जो अपनी दूसरी फर्म की सेल डाल दी वो लेट सपोज डाल दी 28 लाख रुपए। तो इतना बड़ा ह्यूज डिफरेंस उसकी 3B में आ गया। और साथ ही साथ ही ऐसे ही आईटीसी का डिफरेंस हो गया, आईटीसी भी उसने ऐसे ही क्लेम कर लिया। अब यहां पर क्वेश्चन ये आया कि भैया उसने जो अपनी 3B थी वो रिटर्न सिर्फ सबमिट करी थी, सबमिट के बाद ईवीसी नहीं डाला था, फाइल्ड नहीं करी थी। उसी मोड़ पर उसे पता लग गया कि भैया ये गलती हो गई। अब वो डिपार्टमेंट के पास गया, डिपार्टमेंट के नोडल ऑफिसर को लिखा कि साहब मेरे से गलती हो गई है, तो जो आपके पास बटन है जो ये सबमिट का है इसे अंडू कर दो, मतलब कि मेरे को एक बार ऑप्शन दे दो कि मैं ये फिगर को चेंज कर लूं। डिपार्टमेंट, जैसा कि आपको पता है हिंदुस्तान के अंदर डिपार्टमेंट के पास कोई भी लेटर लेकर जाओ तो वो ये समझते हैं हमारी वसीयत पे साइन करा रहा है, वो साइन नहीं करके देते, वो कोई रिसीविंग नहीं देते, वो हमारी बातों को सुनते ही नहीं है। तो डिपार्टमेंट ने इसकी बातों को अनसुना करा, उसने जो लेटर लिखा उस पर कोई रिप्लाई नहीं करा। अब बंदा क्या करता, एक व्यक्ति ये करता इन जनरल कि उस रिटर्न को सबमिट जो करा था जर्नली फाइल कर देता, फाइल करने के बाद ये जो एक्स्ट्रा लाइबिलिटी पे करी थी इसका रिफंड क्लेम करता, और ये जो एक्स्ट्रा आईटीसी लिया था उसे रिवर्स करता। ये थी आम जिंदगी अगर कोई भी व्यक्ति करता। लेकिन इस व्यक्ति ने क्या करा, इस व्यक्ति ने उस रिटर्न को सबमिट का सबमिट ही रहने दिया, उस रिटर्न को फाइल नहीं करा। और फाइल ना करने की वजह से उसने क्या करा, लेट फीस उस पर लगती रही। अब अगला व्यक्ति क्या करे, लेट फीस कैसे बचाए, इस गलती को कैसे ठीक करे, तो उसने रिट पिटीशन फाइल कर दी कि भैया आप जो है ना मुझे 3B को चेंज करने का मौका दो, क्योंकि 3B को चेंज करने का मौका लॉ में दिया जाना चाहिए। जो ओरिजिनल लॉ 2017 में बना था, GST एक्ट आया था, उसमें लिखा गया था कि जो भी आप अपनी GSTR-1 में डाल देंगे या आईटीसी जो भी क्लेम कर लेंगे आप उसे करेक्ट कर सकते हैं। ये बात लिखी गई थी। GSTR-1 में तो चेंजेज अभी भी हो जाते हैं, लेकिन एक टाइम लिमिट तक होते हैं, लेकिन 3B में तो चेंजेज है ही नहीं। तो अगर आपको पता हो, एक सर्कुलर आया था हमारे पास 2017 में, बहुत पहले, उस सर्कुलर में क्लैरिफाई कर दिया गया था कि भैया जो भी आप 3B में कोई गलती हो गई है उसे नेक्स्ट मंथ की रिटर्न में ठीक कर लो या रिफंड क्लेम कर लो, नेक्स्ट मंथ की रिटर्न में ठीक कर लो या रिफंड क्लेम कर लो। तो यहां पर कई व्यक्ति तो क्या करते हैं, नेक्स्ट मंथ की रिटर्न में ठीक कर लेते हैं, और अगर नहीं ठीक हो पाता कि ज्यादा अमाउंट है तो रिफंड क्लेम कर लेते हैं। लेकिन यह समस्या का समाधान तो नहीं है, क्योंकि जब हम रिफंड क्लेम करने जाते हैं तो कुछ स्टेट्स में तो रिफंड दे देती है, लेकिन कुछ GST ऑफिसर वो रिफंड ही नहीं देते, जबकि यहां पर GST ऑफिसर को रिफंड क्लेम कर देना चाहिए था, ठीक है ना, अगर वो व्यक्ति रिफंड मांगता तो। लेकिन बहुत सारे केसेस में ऐसा देखा गया है जो हमारी एक्सेस पेमेंट ऑफ टैक्स हो जाती है तो उसमें डिपार्टमेंट रिफंड नहीं देता। तो इस वजह से असेसी को यहां पर कोर्ट का मूव करना पड़ा, क्योंकि जो ये हमारे हाई कोर्ट है, ये सुप्रीम कोर्ट है, जो हमारे राइट्स हैं उस राइट्स के संरक्षण करता है। अगर हमारे राइट्स का कभी भी हनन होगा तो सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट हमारे को संरक्षण करेंगे, हमारे राइट्स को बचाएंगे। तो इसी तरीके से क्लाइंट वहां पर चला गया। तो क्लाइंट ने जब ये रिट पिटीशन फाइल करी तो यहां पर जो हाई कोर्ट था, गुजरात हाई कोर्ट, जो कि बहुत अच्छा हाई कोर्ट, उसने क्या करा, डिपार्टमेंट को यहां पर डांट लगाई, बहुत अच्छा डिसीजन दिया और डिपार्टमेंट को डांट लगाई। डिपार्टमेंट को क्या कहा कि भैया जो इनकी गलती हो गई है उसे गलती को ठीक करने का मौका दो। अगर आपका सिस्टम उसे ठीक करने का मौका नहीं दे रहा, आप सिंपल ये कह देते हो सर्कुलर में लिखा हुआ है, तो ये जो सर्कुलर है, सर्कुलर कभी एक्ट को वॉयलेट थोड़ी कर देगा। एक्ट में आपके में प्रोविजन था कि GSTR-1 में डिटेल जाएगी, ठीक है, सामने वाला एक्सेप्ट करेगा, रिजेक्ट करेगा, तो आईटीसी उसी बेस पर मिलेगा। और वहां पर यह भी ऑप्शन था कि 3B के अंदर सेक्शन 39(9 ये कहता है कि 3B के अंदर आप कोई भी गलती सब्सिक्वेंट रिटर्न में ठीक कर सकते हो, लेकिन पोर्टल इस तरह को अलाउ नहीं करता। तो ये जो पोर्टल बना है या जो आपने सर्कुलर निकाला है ये गलत है। आप इस असेसी को परमिशन दो, इस असेसी को ऑप्शन दो जिससे कि वो अपनी 3B को मॉडिफाई कर सके, चेंजेज कर सके। अब क्वेश्चन ये आ गया कि भैया कोर्ट ने तो ऑर्डर दे दिया कि भैया टू वीक्स के अंदर अंदर इन्हें अब ऑप्शन देना। अब डिपार्टमेंट क्या ये ऑप्शन सब लोगों के लिए ओपन कर देगा? अगर वो सब लोगों के लिए ओपन कर देता तो बहुत अच्छी बात है, सब लोगों की समस्या सोल्व हो जाएगी। लेकिन अगर वो सब लोगों के लिए ये ऑप्शन नहीं करता है, सिर्फ इसी असेसी के लिए करता है, क्योंकि यहाँ पर ये बात भी असेसी ने बोली कि भैया अब लेट फीस भी लग रही है, क्योंकि मैंने तो उस रिटर्न को सबमिट करा, सबमिट के बाद फाइल नहीं करा, ठीक है ना, और उससे अगली रिटर्न्स भी मेरी सबमिट नहीं हुई है, तो मेरे को वहां पर लेट फीस भी लग रही है। डिपार्टमेंट के अगेंस्ट कोर्ट ने क्या बोला है कि भाई इसकी लेट फीस भी वेवर ऑफ करो और यहाँ पर आप उसकी रिटर्न्स को भी मॉडिफाई करो। अब क्या करेगा डिपार्टमेंट? डिपार्टमेंट क्या करेगा, इस केस में इंडिविजुअल इस क्लाइंट के लिए ये ऑप्शन दे देगा, जैसे अगर आपको याद हो ट्रान वन के केस में दिया गया। लेकिन बाकी लोगों का क्या होगा, जो बाकी लोग हैं उनका क्या होगा? आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। क्या हर व्यक्ति हाई कोर्ट चला जाए, क्या हर व्यक्ति अपील में चला जाए? क्योंकि ऐसे बहुत सारे केस हैं जिसके अंदर कई व्यक्तियों ने टैक्स लाइबिलिटी भी बढ़ा दी, आईटीसी भी बढ़ा दिया, अब उन्हें नोटिस आ रहे हैं। तो हम यहाँ पर ये कई बार ये कहते हैं कि भैया जो भी नोटिस आपको आ रहे हैं हर नोटिस का रिप्लाई दो, कम से कम अपील तक तो आप जाओ। क्या पता गवर्नमेंट बाद में, भाई जब ये हाई कोर्ट के डिसीजन है, सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन है, इन डिसीजन के बेसिस पर क्या पता 3B को REVISE करने का टाइम दे दे, क्या पता 3B की जो गलती हुई है उसे सुधारने के लिए कोई नया फॉर्म दे दे। तो ये डिपार्टमेंट को देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। क्योंकि यहां पर हाई कोर्ट ने भी बोला है कि भैया तुम हमारा टाइम वेस्ट मत करो, इस तरह की जो गलतियां हैं, इस तरह की जो गलतियां हैं जो पोर्टल की वजह से है, उससे अननेसेसरी लिटिगेशन बढ़ रहा है। तो मेरी GST डिपार्टमेंट वालों से ये हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, तो अगर कोई भी चीज आपके केस में ऐसी आती है तो उसे हाई कोर्ट तक ना लेकर जाएं, क्योंकि उस वाले केस में आपका भी समय बेकार होगा, क्लाइंट का भी बेकार होगा और हमारे माननीय हाई कोर्ट का भी बेकार होगा। अगर किसी व्यक्ति ने ज्यादा टैक्स दे दिया है, 3B के अंदर ज्यादा टैक्स पे कर दिया है और वो अगले महीनों में एडजस्ट नहीं कर सकता है, तो जब वो रिफंड फाइल करे तो आप उसे परेशान ना करें, उसका रिफंड दे दे। अगर किसी व्यक्ति ने आईटीसी ज्यादा लिया है तो उसे डीआरसी जीरो थ्री से अगर वो रिवर्स करता है तो उसे रिवर्स करने का मौका दे दे, उस पर अननेसेसरी का इंटरेस्ट पेनल्टी का बर्डन ना लगाए। किसी को अपनी गलती सुधारने का मौका दे। गलती किसी से भी हो सकती है GST में, आपसे भी हो सकती है, डिपार्टमेंट से भी हो सकती है, गवर्नमेंट से भी हो सकती है। लॉ में बहुत सारे चेंजेज आए हैं, तो भैया वो चेंजेज क्यों आए हैं? क्योंकि लॉ पहले गलत था, बाद में ठीक हुआ है। तो ये जो जजमेंट है ये बहुत ज्यादा वैलिड है। इस जजमेंट के बाद ये उम्मीदें लगाई जा रही हैं कि 3B को REVISE करने के लिए गवर्नमेंट कोई नोटिफिकेशन या कुछ दे दे, या जो जीएसटीआर की लेट फीस है उसके लिए भी कोई ऑप्शन दे दे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना और इस केस लो को जरूर पढ़ लेना। सर इस केस लो को, इतना लंबा केस लो है, कैसे पढ़ेंगे हम? तो भैया हम ये कोशिश कर रहे हैं हमारा जो अप्रैल मंथ का एडिशन आने वाला है उसमें इस केस लो को दे दे और इसका कंक्लूजन भी दे दे और इसके बाद क्या-क्या चीज़ें हो सकती है वो भी आपको बता दूं। तो अगर आपने किसी ने हमारी मैगजीन अभी तक सब्सक्राइब नहीं करी है तो ये एक बिल्कुल राइट टाइम है। राइट टाइम क्या है, होली का ऑफर चल रहा है, ईयर एंड का ऑफर चल रहा है, तो ये सिर्फ 100 रजिस्ट्रेशन पे है, लगभग 70 रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं। तो अगर आपको ऑफर का बेनिफिट लेना है तो आप ऑफर का बेनिफिट ले सकते हैं। और अगर हम 3B की क्लास कराएंगे तो उसके अंदर जो हमारा 150 घंटे का कोर्स है, हम इस तरह के सुप्रीम कोर्ट के केसेस जो हमारे कंटेंट से रिलेटेड है वो भी हम लेंगे। तो अगर किसी ने अभी तक हमारी पेन ड्राइव नहीं ली है या अगर ली है और उसकी पेन ड्राइव एक्सपायर हो चुकी है तो वो अपनी पेन ड्राइव रिन्यू करा ले या हमारी ये पेन ड्राइव परचेज कर ले, इसमें भी डिस्काउंट चल रहा है। अगर आपको छोटी पेन ड्राइव चाहिए, छोटे कोर्स चाहिए, तो आपने हमारा ऐप डाउनलोड कर ही लिया होगा KJ Classes से, उस ऐप के माध्यम से हम आपको छोटे-छोटे कोर्स दे रहे हैं। अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो क्वेरीज के लिए आप मेंबरशिप प्लान ले सकते हैं। और इसी के साथ मैं आप सब लोगों को हैप्पी होली की शुभकामनाएं। ठीक है, आप अपनी होली को अच्छे से एंजॉय करना, सेफ होली खेलना। चलिए इस वीडियो को यहीं फिनिश करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.